Hello everyone, good morning. तो कैसे हैं आप लोग? I hope सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो जी आज जो व्लॉग की स्टार्टिंग हो रही है वो हो रही है मॉर्निंग से, और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अपना जो मॉर्निंग की हाउस क्लीनिंग होती है वो। तो सुबह के जो मेन काम होते हैं जैसे कि मेरा पूजा करना और नाश्ता करवाना बच्चों को, तो ये काम जो है मेरे हो चुके हैं। और सबसे पहले मैंने उठ करके अपना जो पूजा पाठ वाला काम होता है नहाने धोने के बाद, तो वो मैंने कर लिया था, क्योंकि फिर मुझे ना बाद में जो है क्लीनिंग में टाइम लगने वाला था, तो फिर इस वजह से मैं नाश्ते वाला काम पहले ही कर लेती हूँ, खुद भी नाश्ता कर लेती हूँ और सबको करवा भी देती हूँ। तो आज संडे है, सबकी छुट्टी है, तो इस वजह से फिर जो है मैंने बच्चों को नाश्ता करवा के नीचे भेज दिया था, नीचे वाले पोर्शन में, तो वहाँ काफ़ी ज़्यादा ठंडा होता है हमारे। तो फिर उसके बाद फिर यहाँ पे जो है क्लीनिंग का जो काम है वो मैं स्टार्ट करूँगी। तो पहले मैंने आपको अपना सारा घर दिखा दिया है कि किस तरीके से मतलब सुबह जो होता है घर इस तरीके का होता है। और अभी बच्चों ने नहाया था तो टावल जो है बेड के ऊपर ही पड़े हुए हैं, और अभी जो चादरें हैं वो भी मैंने फ़ोल्ड नहीं कर रखी हैं। और क्योंकि सुबह सुबह ये होता है ना बच्चे देर तक सोते हैं, तो इस वजह से फिर ये वाले काम जो है हो नहीं पाते हैं। और जब बच्चे स्कूल जाते हैं टाइम से तो ये सब काम जो है जब बच्चे उठते हैं नहाने जाते हैं तो मैं उसी समय कर लेती हूँ। और लेकिन आजकल फिर बच्चे लेट तक सोते हैं तो इस वजह से फिर मैं उन्हें उठाती भी नहीं हूँ और अपना जो नाश्ते वाला काम है किचन में वो कर लेती हूँ। तो उसके बाद फिर बच्चे जो है नीचे चले गए थे, तो यहाँ पर जो कपड़े रखे हुए थे कुछ मैं उन्हें देख रही थी और इनमें से जो धोने वाले कपड़े हैं वो मैं अलग से छाँट रही थी, क्योंकि कभी-कभी बच्चे ना सुबह जब कपड़े निकालते हैं तो मिक्स कर देते हैं कपड़े, तो समझ में नहीं आता है फिर कौन सा कपड़ा जो है धुला हुआ है कौन सा नहीं है। और इस वजह से फिर मैंने जो सारे कपड़े हैं मैं उन्हें अलग कर रही थी, जो धोने वाले कपड़े हैं उन्हें मैंने अलग कर दिया था। और उसके बाद फिर यहाँ पे जो सामान कुछ फैला हुआ था तो उसे मैं यहाँ पे उसकी जगह पे अच्छे से रख रही थी। और बाकी जो कपड़े हैं वो मैं डाल दूँगी बाथरूम में, और जो मशीन में धोने वाले हैं उन्हें मशीन में लगा दूँगी, और बाकी जो हाथ से धोने वाले हैं उन्हें हाथ से धो लूँगी। तो उसके बाद यहाँ पे सबसे पहले जो है बेड की सफाई कर लेते हैं। और आजकल जो है ना डस्ट बहुत ज़्यादा आ जाती है बाहर से, क्योंकि गर्मियों का टाइम है और हवा चलती है बाहर से, तो सारी जो धूल है ना वो बहुत ज़्यादा आ जाती है। तो आजकल जो मेरा डस्टिंग वाला काम है ना ये रोज़ ही रहता है, ऐसा नहीं है कि मतलब मैं एक दिन स्किप कर लूँ, क्योंकि अगर मैंने एक दिन स्किप कर लिया तो फिर बहुत ज़्यादा धूल हो जाती है यहाँ पे। और क्योंकि बाहर से खुला हुआ रहता है और हवा एकदम से अंदर आती है तो फिर सारी धूल भी आ जाती है, तो इस वजह से जो है मुझे डस्टिंग का काम रोज़ करना पड़ता है। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे टेबल पे जो मैंने अभी बिछाया है ना ये कपड़ा, तो ये जो सोफ़े के जो पुराने कवर होते हैं तो उसी का यूज मैंने इसमें कर लिया था, जो नेट वाले होते हैं ना पहले जो चलते थे, तो फिर वो नेट वाले सोफ़े के कवर बीच में से अगर नेट वाला जो सोफ़ा है ज़रा सा भी फट जाए ना तो फिर काम नहीं आता है वो। तो फिर मैंने इस तरीके से इसको इसकी कटिंग करके इसको टेबल के ऊपर बिछा दिया था और काफ़ी अच्छा भी लग रहा था क्योंकि नेट है तो इस वजह से तो जो सोफ़े के कवर है उसका यूज मैंने इस तरीके से कर लिया था कुछ और बाकी थोड़ा बहुत कपड़ा और बचा था तो उसका यूज भी मैंने कर लिया था। और यहाँ पे सारा बेड जो है वो अच्छे से साफ़ हो चुका है। अगर आपका बेड जो है अच्छे से साफ़ हो जाए ना और अच्छे से चादर उसमें बिछ जाए तो ये समझिए कि क्लीनिंग का आधा काम तो यही हो गया है। और उसके बाद बारी है जो टीवी कैबिनेट है उसकी सफाई करने की। तो यहाँ पे जो है सारा सामान बच्चों ने इस तरीके से फैला दिया है। तो दक्षु ने अभी ड्राइंग करी होगी तो सारे स्केचेस जो हैं वो सब यहीं पे रख दिए हैं, तो फिर इन्हें भी मैं संभाल करके रख दूँगी। और उसके बाद जो है बच्चे तो काम करके चले जाते हैं लेकिन सारा सामान जो है ना फैला देते हैं, फिर उसे समेटने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। और यहाँ पे जो है चार्जर और रिमोट और जो पुराना फ़ोन है वो मैंने यहाँ पे एक टोकरी में रख दिया है, क्योंकि ना घर में सबसे ज़्यादा जो फैला हुआ सामान रहता है वो होता है मोबाइल के चार्जर। तो फिर उनके लिए एक अच्छी सी जगह अगर मिल जाए तो आ, सही रहता है कि बच्चों से भी मैंने बोल दिया है कि आप फ़ोन चार्ज करके इसी में रख दो, लेकिन बच्चे ना कभी-कभी भूल जाते हैं और फिर जो चीज़ जहाँ पड़ी रहती है तो वो वहीं रहती है। तो इसलिए मैंने सारा जो सामान है इधर ये टोकरी में ही रख दिया था, जिससे कि इधर उधर फैले ना। और उसके बाद यहाँ पे जो है इसकी जो धूल है वो भी मैंने सब साफ़ कर ली थी। और इसकी जो डीपली सफाई है ना वो मैंने कल कर ली थी, क्योंकि कल मैंने ऊपर जो फ़ैन थे ना उसकी सफाई करी थी। और फ़ैन की सफाई करने में फिर जो धूल है वो सारी इसमें आ जाती है जो टीवी कैबिनेट है उसमें। तो उसके बाद फिर उसकी डीपली सफाई मैंने कर दी थी कल। तो आज मैंने सिर्फ हल्के से ही इसकी सफाई करी है, और क्योंकि ज़्यादा गंदा था नहीं, और लेकिन हल्की फुल्की सी धूल तो खैर रोज़ ही हो जाती है। उसके बाद फिर मैं आ गई थी इधर बच्चों वाले कमरे में, तो यहाँ पे जो है बेड मैंने सही कर दिया था। और ये जो मैं यहाँ पे टेबल के नीचे कवर सही कर रही हूँ ना, तो ये भी सोफ़े के जो मेरे कवर थे उन्हीं का मैंने बना दिया था। यहाँ पे हल्का सा आ, मतलब एक पर्दा टाइप का लगा दिया था, क्योंकि अंदर बहुत अजीब सा दिखता था उसके अंदर अगर कोई सामान भी रखो ना तो फिर इस वजह से। और लेकिन ये फिर भी बच्चों ने ना ढीला कर दिया इधर खींच खींच के इसको। और यहाँ पे जो है नेट का अच्छा सा लग रहा था ये, क्योंकि पुरानी जो चीज़ें होती है ना अगर थोड़ा सा भी सही रहती है तो उन्हें फेंकने का मन नहीं करता है, तो इसलिए फिर मैंने यहाँ पे इसका पर्दा बना के इसको लगा दिया था और सही लग रहा था क्योंकि नेट का था ना इस वजह से। और यहाँ की जो डस्टिंग है वो भी मैंने कर ली है, क्योंकि सबसे ज़्यादा धूल जो है इसी कमरे में होती है। और उसके बाद फिर आ गए हम लोग यहाँ किचन में। तो पहले मैं किचन की जो सफाई है वो कर लेती हूँ और सारा काउंटर टॉप जो है उसे साफ़ कर लेती हूँ। और यहाँ मलाई जो है हल्की फुल्की सी इसमें लगी हुई थी डेग में, तो फिर वो भी मैंने इसमें रख दी है मलाई वाले डिब्बे में जिसमें मलाई मैं रखती हूँ। और जो सब्जी है वो भी मैं खाली कर लेती हूँ, जिससे कि अभी ये दिन में यूज में आ जाएगी। तो पहले मैं यहाँ किचन का जो काउंटर टॉप है उसे क्लीन कर लूँगी और जो गैस स्टोव है उसे भी क्लीन कर लूँगी। और उसके बाद फिर मैं जो है बर्तनों का काम तो लास्ट में ही करूँगी। और क्योंकि फिर यहाँ पे पहले सफाई करने के बाद फिर जो जो भी धूल होगी ना वो नीचे आ जाएगी। और जैसे कभी हम रोटी बनाते हैं तो आटे की आटा जो होता है ना वो गिर जाता है, तो वो सब जो है पहले साफ़ हो जाएगा। और यहाँ पे जो गैस है ना, तो आजकल बच्चे भी कभी कभी चाय बना देते हैं तो उबाल डाल देते हैं, और चाय जब उबाल आ जाती है ना तो ये गंदे हो जाते हैं। तो इस वजह से फिर मैंने यहाँ पे जो स्टील वाला जूना था उससे मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया था। उसके बाद यहाँ पे जो टाइल्स हैं उन्हें साफ़ कर दूँगी, क्योंकि सुबह सुबह जब सब्ज़ी बनाऊँ ना कभी कभी छींटे भी चले जाते हैं। तो यहाँ की जो सफाई है किचन की वो भी मैं अच्छे से कर लेती हूँ। और उसके बाद सबसे ज़्यादा जो बिखरा हुआ एरिया है वो है ये डाइनिंग टेबल, क्योंकि किसी को जब कुछ भी समझ में नहीं आता ना तो बच्चे भी सारा सामान जो है ना इसके ऊपर ला के रख देते हैं। तो क्योंकि ये मेन पॉइंट है हमारे घर का, चाहे आप कमरों से निकलो, चाहे आप नीचे से आओ, कहीं से भी आओ, मार्केट से आओ, तो कोई भी सामान अगर आपके पास होगा तो वो इसके ऊपर ही आ जाता है, इसके ऊपर ही मतलब रख देते हैं। और यहाँ पे जो है जो प्याज रखा हुआ था वो मैं इसमें डाल देती हूँ पहले, क्योंकि प्याज लेके आई थी जो टोकरी है इसमें। और यहाँ पे जो पुरानी कुछ टोकरियाँ थी वो मैंने इसी में रख दी थी। तो लहसुन था और प्याज था वो मैंने यहाँ अरेंज करके रख दिया है इसमें टोकरी में। और पुराने पिलो कवर मैंने इसमें बिछाए हैं जिससे कि जो कूड़ा है वो नीचे ना आए। और उसके बाद यहाँ पे टेबल की जो सफाई है उसको कर लेती हूँ। और कुछ चावल रखे हुए थे जो बचे हुए थे, जब मैंने ये खाली किए थे तो थोड़ा सा चावल बच गए थे, तो उसके बाद जो है वो अब मैं इसमें लौट देती हूँ। और थोड़ा सा यहाँ पे गिर गए थे तो उसे मैं जो है बाहर पक्षियों के लिए डाल दूँगी। और इधर जो फ्लावर है ना काफ़ी ज़्यादा मतलब गंदे से लग रहे थे तो इन्हें मैं धो लूँगी। और यहाँ पे जो टोकरी है उसमें जो सामान फैला हुआ था वो भी मैंने अच्छे से सब लगा दिया है। और जो ये रनर है ना काफ़ी गंदा सा लग रहा था तो इसे भी मैं धो लूँगी। और जो ये टेबल की सफाई है ना इसे मैं थोड़ा सा अच्छे से कर लेती हूँ, क्योंकि यहाँ पे ना नीचे की तरफ इसमें हाथ जाता नहीं है और काफ़ी धूल भी लग रही थी नीचे। और क्योंकि ऊपर ऊपर तो ये होता है कि कपड़ा मार देते हैं और नीचे नीचे ये होता है वो रह जाता है कभी कभी, और क्योंकि वहाँ पे हाथ नहीं जाता है ना तो इस वजह से। और लेकिन आज मैंने कोशिश करके जो इसके नीचे धूल हो रही थी जहाँ पे फ्लावर से रखे थे उसके बगल में, तो वो भी मैंने साफ़ कर दिया है। और अच्छे से जो डाइनिंग टेबल की सफाई है वो मैंने पूरी मतलब कर दी है। और जो कवर थे इधर चेयर के तो वो भी मैंने निकाल दिए हैं, इनको भी मैं धो लूँगी, गंदे हो गए हैं क्योंकि। और बाहर से मैंने इनको चढ़ा तो दिया था ना कवर, लेकिन इसमें बिल्कुल अच्छे नहीं लग रहे हैं, बिल्कुल फिट बैठे नहीं थे। और लेकिन ये है कि जो गद्दियाँ हैं ना गंदे होने से बेहतर ही है कि कवर जो है धुल जाते हैं। तो ये डस्टिंग वाले सारे काम तो हो चुके हैं, अब उसके बाद बारी है झाड़ू लगाने की। तो जो मेरा मॉर्निंग का रूटीन होता है ना वो रोज़ कुछ इस तरीके का ही होता है। और पहले ये रहता है कि मुझे मतलब सबसे पहले सुबह उठना है और उठ करके सबसे पहले यही रहता है कि नहाने की आदत है। और ऐसा नहीं है कि मतलब अगर मुझे किसी दिन क्लीनिंग करनी है तो उस दिन फिर मैं पहले जो है या तो फिर मैं बहुत जल्दी उठ जाऊँ जिससे कि मतलब सात बजे तक मेरा जो क्लीनिंग वाला काम है वो हो जाए, तब तो ठीक है। और लेकिन कभी ऐसा लगता है कि क्लीनिंग का काम ज़्यादा है और मुझे लेट हो जाएगी तो फिर मैं नहा लेती हूँ, नहा के पूजा कर लेती हूँ। और उसके बाद फिर नाश्ता करने के बाद फिर मैं क्लीनिंग जो है स्टार्ट कर लेती हूँ। और क्योंकि फिर ये रहता है ना मुझे सुबह नाश्ता भी टाइम से ही करना होता है, क्योंकि फिर बाद में ये होता है मैं थकान लग जाती है फिर, और आजकल गर्मी बहुत है ना तो बीपी लो होने की थोड़ा सा शिकायत रहती है। तो इस वजह से पहले मैं अपना नाश्ता और बच्चों का नाश्ता सब चीज़ कर लेती हूँ, और जिससे कि आराम से जो क्लीनिंग का काम है ना वो हो जाए फ्री हो करके।
और उसके बाद यहाँ पे झाड़ू लगाने के बाद फिर जो है सारे बर्तन मैंने वॉश कर लिए हैं और जो इधर फ्लावर थे वो भी मैंने धो दिए हैं और जो सिंक है उसे भी अच्छे से मैंने साफ़ कर लिया है और किचन के सारे कपड़े जो हैं धो करके सूखने के लिए मैंने रख दिए हैं और उसके बाद अब मैं लगा लूँगी पोछा। तो जो पोछा लगाने वाला काम है ना वो मुझे सबसे लास्ट में ही अच्छा लगता है, जिससे कि सारे बर्तन और रसोई का काम जो है सारा हो जाए और कमरों की जो डस्टिंग है वो भी हो जाए। तो उसके बाद फिर एकदम से ना साफ़ साफ़ सा लगता है घर और मतलब बहुत ज़्यादा देखने में काफ़ी ज़्यादा मतलब अच्छा लगता है, पॉजिटिविटी आती है। और आज का जो मेरा वीडियो है ना वो मुझे जो है इसलिए शेयर करने का मन करा क्योंकि ऐसे वीडियो देख करके ना काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और कभी-कभी मैं ना जब खुद मेरा भी मन नहीं करता कभी-कभी काम करने का, तो फिर मैं भी इस तरीके के वीडियो देखती हूँ तो मुझे मतलब काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिविटी मिलती है, काफ़ी फिर दोबारा से मतलब मन हो जाता है काम करने का। क्योंकि जो घर के काम होते हैं ना रोज़ एक जैसे ही होते हैं और कभी-कभी मतलब बोरिंग से लगते हैं कि रोज़ यही काम करना है। तो ऐसे वीडियो देख के ना काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और फिर से एक घर के काम करने के लिए नई सी एनर्जी हमें मिल जाती है। तो ये आज का वेदर काफ़ी ज़्यादा अच्छा हुआ है। और उसके बाद मैं आपको दिखा रही हूँ अपने किचन की जो पुरानी वाली क्लिप है वो कि किस तरीके से मेरा किचन काफ़ी ज़्यादा पहले मैसी था और अब है ये साफ़ वाली क्लिप की किस तरीके से मतलब किचन साफ़ सुथरी कितनी अच्छी लगती है देखने में और कितना ज़्यादा मतलब सुकून मिलता है अपने घर को इस तरीके से साफ़ सुथरा सा देख करके। और ये है रूम की क्लिप। तो पहले देखिए कितना ज़्यादा रूम मैसी हुआ था और सारा सामान जो है सारा इधर से उधर फैला हुआ था और कोई भी मतलब चीज़ें अपनी जगह पे नहीं थी। और सफाई करने के बाद रूम जो है किस तरीके का दिख रहा है। और ये है बच्चों वाले रूम की हालत और सफाई करने के बाद देखिए। तो फ्रेंड्स ये है मेरे 60 मिनट सुपर फास्ट क्लीनिंग। तो कभी-कभी इस तरीके के टास्क भी लेने चाहिए कि हम कितनी देर में आ, कितना काम कर सकते हैं। तो I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा, काफ़ी मोटिवेशनल वीडियो है। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो आप मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताना। चैनल पर नए आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो मैं मिलूँगी आपसे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।